गाईज आप देख सकते हैं ये है रिक्को एरिया बसी दोस्तो यहां का कितना सुन्दर व्यू है जितना सुन्दर व्यू है उतना ही ज़्यादा दोस्तो यहां पर पॉल्यूशन है देख सकते हैं दोस्तो दुआई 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 फैक्ट्रियों से निकलता हुआ और आ तो आपने तरह से यहां पर हमें पार करना है रेलवे ट्रैक तो गाइस तो डगा हमारा कैमरा हिल जाता है तो हाथ देके आए तो रेलवे ट्रैक बना है दोनों साइड चल रहे हैं सीथा पुरा इंडेस्ट्री एरिया पर देख सकते हैं हमारे पीछे यह है रिंग रोड कैमरा जिए यह लो जो जब कि अजयारा था झाल झाल होंगे हम फाइनल या गए हैं लच्मी जगदिश मंदिर गोनेर तो डेड़ किलोमेटर यहां से मंदिर की दूरी है तो चलते हैं मंदिर की तरफ इंदजार की घडिया समात होती है दोस्तों तो आप सामने जो मंदिर देख रहे हैं सिंग विराजमान यही है जगदिश हैं और यहां का मार्केट देखिए यहां पर कुछ परसाद की दुकाने हैं खिलोने की दुकाने हैं आप अपने बच्चों के लिए खिलोने खरीश सकते हैं यहां से तो बिना टाइम बेस्ट किये हम चलते हैं मंदिर की तरफ तो दोस्तों यहां पर देखिए इस टील का य है तो हम चलेंगे मंदिर के अंदर भी दिखाएंगे आपको बगवान स्री जगधीश के दर्सन कराएंगे तब तक आनंद लीजिए दोस्तों यहाँne पर पर्वेश द्वार पर बगवान स्री गनेश estéर है परितम पुज्ये बगवान वे बिराजमन है भगवान की शवारी है भगवान विश्नु की गरुर्डेोता और माता सीता का भी इनूने रक्षा की थी दोस्तों हम भगवान स्रेजगदीश के दर्सन कराते हैं मंदिर में परवेश कर रहे हैं तो चलतें अंदर दिखाते हैं आपको भगवान बगवान सरी जगदीश नारायन लच्मी नारायन मंदिर तो आजाएए हमारे साथ हमारे सयोगी राम बना भी है तो आप आ गए हैं देख सकते हैं हमारी होमिस्किन पर बगवान सरी जगदीश लच्मी जगदीश मंदिर दोस्तो यहाँ पर ये पंडीजी हैं जो परसाद यहाँ पर ले रहे हैं और कितना सुन्दर गलास का छट बना हुआ है कितना सुन्दर जूमर है और आमारी ओमिस्किन पर आप भगवान सरी जगदीश के दर्शन कर सकते हैं दोस्तो आपको मंदिर कैसा लगा भगवान के दर्शन कैसे लगे और देखिए दोस्तो यहाँ पर बिवानी मंतरन भी लाए जाते हैं लोग दूर दूर से यहाँ पर दर्शन करने के लिए आते हैं आप को एक बार बार से हम फिर दिखाते हैं या पर वगवान गरुड भी राजमान है और देखिये इदर से परिकमा दे सकते हैं जहां से वंटी जी जा रही है और यहां पर आपकी परिकमा पून हो जाएगी दोस्तों तो इस तरह से आप मंदिर में परकमा लगा सकते हैं आप तीन परकमा चार परकमा पांच परकमा अपनी जितनी सरदा से आप परकमा लगाना चाहें उतनी लगा सकते हैं हमें तो पता नहीं अतना आता नहीं कितनी परकमा लगती है लेकिन दोस्तों आप तीन से चार लगा सकते हैं तो शुरू करते हैं परिकमा तो देखिए ये परिकमा का मार्ग है और देखिए यहां का मंदिर आपको कैसा लगा हम यहां पहली बार आए हैं दोस्तों और देखिए मंदिर की छट कितनी सुन्दर है आपको कैसा लगा हमें कमेंट में जरूर बताएं और दोस्तों आप कैमरे की नजर में हैं और देखिए यहां पर जब मेला होता है तो काफी बीड होती है जेब कत्रों से साबदान रहे और दोस्तों आज मेला नहीं है और देखिए यहां काम सिकर भी दिखाते हैं सपेद मारवल संगमरमर की तरह ही मारवल होता है सपेद उसी से बना हुआ यहां का सिकर है और देखिए बगवान बजरंग बली की यहां पर परतिमा है मदुमक्यां भी कापी हैं साबदानी से आएं दोस्तो और इनसे मदुमक्यों से थोड़ा बच कर रहें अपने बच्चों को देखे शिकर कितना सुनदर है दोस्तो सपेज चमक रहा है सूरिय का परकास गिरते ही हीरे की तरह चमक रहा है शिकर दोस्तों आपको मंदिर कैसा लगा हमें जरूर बताएं और दोस्तों आपके सपोर्ट और प्यार की हमें जरूरत है हमारे चैनल को जरूरत है दोस्तों और हम वीडियो सही बनाते हैं गलत बनाते हैं यह हमें कमेंट में जरूर बताएं और दोस्तों मदुमक्यों से जरूर सा उतार है तो हम चलते हैं आगे की तरफ मंदिर में परिकम्मा पूर्ण करते हैं दोस्तों थोड़े ही वक्त में हमारी परिकम्मा पूर्ण होने वाली है तो हम चलते हैं और दोस्तों देखिए कितने दूर दूर से यहां पर लोग आते हैं और मैं आपकी जानकारी के लिए एक पर लोग अपनी विवा के बाद अपनी पतनी के साथ भी दर्सन करने के लिए आते हैं कैसा लगा मंदिर हमें कमेंट में एक बार फिर से बोल रहा हूं आप सुन सुन के पागल हो गए होंगे दोस्तों लेकिन मेरा काम यही है बोलने का दोस्तों वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें सेयर करें ऐसे ही मंदिरों के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल में आप जा सकते हैं और वहां पर देख सकते हैं